How to fix can't connect to Bluetooth headset problem in any OnePlus series. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वन प्लस के डिवाइस में Bluetooth Headset का जो यहाँ पे प्रॉब्लम है उसको कैसे fix कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों प्रॉब्लम क्या हो रहा है, आप Bluetooth को कनेक्ट करना चाहते हैं अपने Bluetooth Headset के साथ में, लेकिन कनेक्ट नहीं हो पा रहा है। तो ये किस तरीके का प्रॉब्लम है और कैसे आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा, ये मैं आपको इस वीडियो पे बताने जा रहा हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आपको ऑनलाइन पैसा कमाना है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको सबसे पहले करना क्या है, आपको ठीक है मोबाइल रिस्टार्ट करना है और उसके बाद जाना है setting and then scroll down करना है। और कभी-कभी दोस्तों ऐसा प्रॉब्लम हो जाते हैं, ठीक है, तो आपको सिस्टम पर क्लिक करना होगा और रीसेट पर क्लिक करके reset wifi mobile and Bluetooth पे क्लिक करना है। उसके बाद रीसेट सेटिंग पर क्लिक करके मोबाइल पासवर्ड भर दीजिए एंड आपका नेटवर्क सेटिंग Bluetooth सब कुछ रीसेट हो जाएगा। और उसके बाद थोड़ा सा ऊपर में जाके ऐप एंड नोटिफिकेशन को ओपन करें, सी ऑल ऐप्स पर जाए, फाइंड आउट कीजिए अपना Bluetooth। अगर नहीं मिल रहा है थ्री डॉट्स में क्लिक करें, शो सिस्टम पर जाइए और उसके बाद आपको Bluetooth का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको नीचे जाना है, तो ये रहा दोस्तों Bluetooth। स्टोरेज एंड कैश पर जाइए, क्लियर डेटा करके ओके कर देना। ओके करने के बाद आपको बैक करना है। बैक करने के बाद दोस्तों आपको दोबारा से नीचे वाला पे ऑप्शन पे भी जाना है, स्टोरेज पे क्लिक करना है, क्लियर स्टोरेज करके ओके कर देना है। उसके बाद मोबाइल को रिस्टार्ट करें एंड then check करके देखिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। आपके Bluetooth Headset को भी आप ऑफ करके ऑन कीजिएगा, ठीक है, तो उससे काम बन जाएगा। तो यह था दोस्तों आपके लिए सॉल्यूशन। अगर इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है अच्छी बात है, अगर आपको इससे भी प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको नेक्स्ट सॉल्यूशन फॉलो करना है, ठीक है। मोबाइल को सेफ मोड पे रिबूट करें, उसके लिए पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड कीजिए, पावर ऑफ के बटन पे दो सेकंड टैप करके रखिए और ओके कर दीजिए। ओके करते ही आपके जो यहाँ पे, अ, प्रॉब्लम है, ठीक है, सॉल्व हो जाएगा जब आपके मोबाइल सेफ मोड पे रिबूट हो जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं है तो सिस्टम पर जाके मोबाइल सॉफ्टवेयर को भी अपडेट कर देना, ठीक है। तो सिस्टम अपडेट रहेगा तो आपको इस तरीके का कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा और आपका प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.